आगे अंतिम वीडियो में हमने पढ़ा था कि निक्षेप मल्लिका को बताते हैं कि कालिदास ने विवाह कर लिया है। इस पर मल्लिका क्या भाव व्यक्त करती है देखें। मल्लिका तो इसमें बुरा क्या है? निक्षेप, एक तरह से देखे तो बुरा भी नहीं है, परंतु यहाँ रहते उनका जो आग्रह था कि जीवन भर विवाह नहीं करेंगे, रुक कर उसकी ओर देखता है। निक्षेप कहते हैं कि इसमें बुरा नहीं है, लेकिन जो व्यक्ति गाँव में जब था तो कहता था कि वह शादी नहीं करेगा। ये ऐसा क्यों कहते थे? क्योंकि मल्लिका और कालिदास प्रेम, प्रेमी और प्रेमिका थे, लेकिन कालिदास का मानना था कि वह विवाह नहीं करेगा, इसलिए उसने मल्लिका से शादी नहीं की। तो निक्षेप का कहना है कि जब तुमसे प्यार करके वो तुमसे शादी नहीं किया और उसे शादी नहीं करनी थी तो फिर उज्जैनी में उसने शादी क्यों की? उस आग्रह का क्या हुआ? उन्होंने यह नहीं सोचा कि उनकी इसी आग्रह की रक्षा के लिए तुमने, कहने का मतलब कालिदास ने विवाह के पहले यह नहीं सोचा कि तुम्हारे चलते ही, उसके चलते ही, कालिदास के चलते ही मल्लिका ने भी अब तक शादी नहीं की। मल्लिका, उसके प्रसंग में मेरी बात कहीं नहीं आती। मैं अनेकानेक साधारण व्यक्तियों में से हूँ। वे असाधारण हैं। उन्हें जीवन में असाधारण का ही साथ चाहिए था। सुना है राजदुहिता बहुत विदुषी है। निक्षेप, सुना है बहुत शास्त्र दर्शन पढ़ी है। मैंने कहा है ना कि एक तरह से देखे तो इसमें कुछ बुरा नहीं है, परंतु दूसरी तरह से देखने पर बहुत ग्लानि होती है। मल्लिका, इसके विपरीत मुझे अपने से ग्लानि होती है कि यह ऐसी मैं उनकी प्रगति में बाधा भी बन सकती थी। आपके कहने से मैं उन्हें जाने के लिए प्रेरित न करती तो कितनी बड़ी क्षति होती। क्षति मतलब नुकसान होता किसका? कालिदास का। यह तो दुख है कि मेरे कहने से तुम ऐसा न करती तो आज तुम्हारे जीवन का रूप यह न होता। मेरे जीवन में पहले से क्या अंतर आया है? पहले माँ काम करती थी, अब वे अस्वस्थ हैं, मैं काम करती हूँ। मल्लिका यहाँ यह दिखाना चाहती है कि कालिदास के जाने पर भी मल्लिका के जीवन में कोई परिवर्तन नहीं है। और परिवर्तन है तो सिर्फ क्या कि पहले उसकी माँ भोजन बनाती थी, अब उसकी माँ बीमार पड़ने लगी तो मल्लिका भोजन बनाती है। लेकिन मल्लिका के जीवन में सब कुछ बदल गया है। निक्षेप बाहर से तो इतना ही अंतर लगता है, मल्लिका केवल इतना ही अंतर है। औषध लिए उठ खड़ी होती है, माँ का औष, को औषध दे दूं अभी आती हूँ। अंदर चली जाती है और अंबिका को सहारे से उठाकर औषध पिलाती है। अंबिका पीकर सिर हिलाती है, सिर हिलाती है कि हाँ मैंने पी लिया, सांकेतिक भाषा में बताती है।
निक्षेप टहलता हुआ झरोखे के पास चला जाता है। बाहर घोड़े की टापों का शब्द सुनाई देता है तो पास आकर दूर चला जाता है। निक्षेप झरोखे से सटा देखता रहता है। अंबिका औषध पीकर लेट जाती है। मल्लिका बाहर आ जाती है और किवाड़ के पास रुककर अंबिका की ओर देखती है। मल्लिका, माँ, ठंड लगती हो तो किवाड़ बंद कर दूँ? अंबिका सिर हिलाती है। अंबिका किवाड़ बंद कर देती है। निक्षेप झरोके के पास से हट जाता है, हट आता है। निक्षेप, लगता है आज फिर कुछ लोग बाहर से आए हैं। मल्लिका, कौन लोग? निक्षेप, संभवतः राज के कर्मचारी हैं। दो वैसी ही आकृतियां मैंने देखी है जैसे तब देखी थी जब आचार्य कालिदास को लेने आए थे। मल्लिका घोड़ा सिहर, थोड़ा सिहर जाती है, मतलब डर जाती है कि अब इस समय वो क्या लेने आए हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, जब भी इसमें बताया गया है कि राज्य से कोई आया है तो कुछ ना कुछ अनहोनी यहाँ होना है। इस चीज को लेकर अंबिका सॉरी मल्लिका डर जाती है। जब पहले न अंक में आते हैं तो अंबिका कहती है कि जब तुम्हारे पिता की मृत्यु होने वाली थी तब ये लोग आए थे, अब जब कालिदास को चले गए तब ये लोग आए, और आज फिर ये आए हैं तो मल्लिका को लगता है कि फिर कुछ होने वाला है। मल्लिका, कैसी आकृतियां? अपने भाव को दबाकर हंसने का प्रयत्न करती है, मतलब अपनी फीलिंग छिपाती है। जानते हैं माँ इस संबंध में क्या कहती है? कहती है कि जब भी आकृतियां दिखाई देती हैं कोई ना कोई अनिष्ट होता है। अनिष्ट मतलब खराब काम होता है, कभी युद्ध, कभी महामारी, परंतु पिछली बार तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। निक्षेप, नहीं हुआ? मल्लिका आंखें बचाते हुए गीले वस्त्रों को देखने में व्यस्त हो जाती है। निक्षेप समझ जाता है कि मल्लिका यह नाटक कर रही है कि पिछली बार कुछ नहीं हुआ, पिछली बार कालिदास को लेकर चला आ गया और कालिदास वापस नहीं आया, ये भी एक तरह से खराब ही हुआ। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।